Online closing बेटर है या ऑफलाइन क्लोजिंग? मैं जो कुछ अपना ओपिनियन शेयर करूंगा आपसे, तो आप खुद डिसाइड कीजिएगा कि आपके लिए बेस्ट क्या है। I understand बहुत सारे अपलाइंस यही बोलते हैं कि ऑफलाइन क्लोजिंग बेटर है and they are also right कि उसमें कोई गलती नहीं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि साइकोलॉजिकली ऑफलाइन किसी को कोई भी चीज़ को मना करना मुश्किल है ऑनलाइन के कंपैरिजन में। ऑनलाइन में किसी ने uh, किसी को रिप्लाई नहीं किया या फिर आप ब्लॉक कर दो या डिलीट कर दो, काम खत्म, आगे कोई कुछ बोलने नहीं आ रहा। But when you are face to face, right, उस समय मना करना बहुत मुश्किल हो जाता है, राइट। बट uh, क्या होता है ना कि अब ये थोड़ा लॉजिकली देखते हैं कि आज के समय के हिसाब से क्या बेटर है और आपके लिए क्या सूट करेगा। किसी लिए किसी के लिए कोई चीज काम करता है उसका ये मतलब नहीं कि वो एग्जैक्टली आपके लिए भी काम करे, राइट। सो हमें ये समझना इंपॉर्टेंट है कि एग्जैक्टली आपके बिजनेस के लिए आप कैसे काम करेगा ये चीज। देखिए आज के टाइम पे 2023 में अब बिजनेस करने का तरीका चेंज हो गया है, राइट। और अगर आप वही पुराने तरीके से कर रहे हो, लोगों को कन्विंस कर रहे हो, कॉल कर रहे हो, मैसेज कर रहे हो, कस्टमर के डोर टू डोर जा रहे हो, वैसे काम नहीं होगा। अब चीज़ें हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन हो सकती है, आपके घर बैठे हो सकती है, बिकॉज जिस भी कंपनी को आप रिप्रेजेंट करते हैं उनके सारे फैसिलिटीज होते हैं, they take care of all the deliveries, administration, everything, right. So आपको बस एक फैसिलिटेटर की तरह काम करना है। You just need to connect the buyer and the seller, right, जिसमें बीच में आपका कमीशन है। तो अब आप ये चीज ऑनलाइन कैसे करेंगे, क्योंकि आज के टाइम पे इस बिजनेस को, network marketing business को ऑनलाइन करने के लिए जो सिस्टम है वो सबसे इंपॉर्टेंट है कि कैसे वो प्रोस्पेक्ट, वो कस्टमर्स आप तक पहुंचे, ना कि आप उनको जाके कन्विंस करो, राइट। अगर आप उनके पास जाते हो ना तो आपकी नीड, आपकी कंपल्शन नजर आती है, राइट। कंट्रोल सामने वाले के हाथ में होता है। किसी भी और बिजनेस की, की तरफ फंडामेंटल सेम है, राइट। तो आप यहाँ पे क्या है, आपको ये सोचना पड़ेगा कि क्या ऐसा मैं करूं कि वो कस्टमर, वो प्रोस्पेक्ट मुझे अप्रोच करे। सो, दो तीन मेन रीजन है जो मेरे ओपिनियन में ऑनलाइन क्लोजिंग बेटर होती है, राइट। और सबसे पहला रीजन ये है कि देखिए जब आप ऑफलाइन कोई चीज करते हैं तो आपके जो प्रोस्पेक्ट्स होते हैं, आपके जो कस्टमर्स होते हैं, वो एक बहुत ही इंपल्सिव और फोर्स डिसीजन लेते हैं कहीं ना कहीं। इसीलिए लोग नेटवर्क मार्केटर से थोड़ा दूर भागते हैं, सभी टाइप के मार्केटर से दूर भागते हैं जो प्रोडक्ट सेल करने आए हैं, राइट। कोई भी इंसान कुछ मतलब ये नहीं चाहता कि कोई उसे कुछ बेच के चला जाए, इंसान अपना डिसीजन खुद लेना चाहता है, राइट। वही चीज ऑनलाइन में जब आप करते हो, ह्यूमन साइकोलॉजी को समझते हुए आप लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, जब आप उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो और उस सोल्यूशन में अपने प्रोडक्ट को पिच करते हो, उस सिचुएशन वो उस सिचुएशन में वो इंसान डिसीजन खुद लेता है, राइट। एंड ऑनलाइन सबसे अच्छी चीज ये है कि आप पैसिव फॉलोअप बहुत इजीली कर सकते हो अपने कंटेंट के थ्रू, अपने स्टोरीज के थ्रू। ऑफलाइन उतना मिलना एक पर्सन से बार बार पॉसिबल नहीं है, बट वो इंसान आज के टाइम पे सबका अटेंशन ऑनलाइन है, राइट। तो हर कोई ऑनलाइन अवेलेबल है, कोई अभी ऑफलाइन अवेलेबल नहीं है। कोई आपको सामने बैठा हुआ भी दिखेगा तो वो ऑफलाइन अवेलेबल नहीं है, उसका ध्यान पूरा Online है, वो आपका Online देख रहा है, आपका स्टेटस देख रहा है, आपका कंटेंट देख रहा है, राइट। और जब रिपीटेडली वो पैसिव फॉलोअप होता है तो फिर वो इंसान डिसीजन खुद लेता है, और वो जब खुद डिसीजन लेके आता है, राइट, तो वो फिर लंबे टाइम के लिए टिकता भी है, उस प्रोडक्ट को यूज भी करता है, उसको रिजल्ट आता है और वो आपसे कनेक्टेड फील करता है, राइट। तो एक रीजन ये है कि डिसीजन मेकिंग कैसे होता है एंड Online करने का तरीका क्या है, राइट। तो आपको सबसे पहले ह्यूमन साइकोलॉजी समझना होगा, हर बिजनेस में ऐसा होता है, राइट। ह्यूमन साइकोलॉजी समझते हुए लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व करना है और उस सोल्यूशन में अपना प्रोडक्ट को आपको आगे पिच करना है, तो वहां पे क्लोजिंग बेटर हो गया। अब ये प्रोडक्ट दो टाइप की हो सकती है, वो फिजिकल प्रोडक्ट भी हो सकता है या फिर आपका बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी हो सकता है। दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि कॉस्ट इफेक्टिवनेस, राइट। अगर आप ऑफलाइन कोई भी चीज करते हो, एक प्रोडक्ट या फिर एक चीज को सेल करने के लिए कितना खर्चा होता है, लोकेशन डिपेंडेंसी होता है, राइट। आपको पता ही है कि दिन में अगर घर से निकलो तो हजार रुपए तो खर्चे होते ही हैं। आप लोगों से मिलते हो, डेमो दिखाते हो, सब करते हो, आपका टाइम लगता है, एफर्ट लगता है, एनर्जी लगता है, फिर जाके सेल्स आएगी या नहीं आएगी उसकी भी कोई गारंटी नहीं है। बट आज के टाइम पे चीजें इतनी ईजी हो गई है, अगर आप वही फोकस Online करो राइट सिस्टम राइट गाइडेंस के साथ, तो आप वो बेटर क्लोजिंग कर पाओगे, आपको आपका वहां पे कॉस्ट बहुत सेव हो जाएगा, राइट। एंड तीसरा इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं मानता हूँ वो है ग्लोबल रीच। आपका, आप कितने बड़े टाइम में हो, टोटल एड्रेसेबल मार्केट, आप आपका मार्केट कितना बड़ा है, राइट। तो अगर आप ऑफलाइन काम करते हो ना तो आप एक लोकल मार्केट तक सीमित रह जाते हो, गेटिंग my point. आप एक लोकल मार्केट तक सीमित रह जाते हो, आप उन पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंच नहीं पाते हो। और, और मान के चलो आपकी अगर कंपनी ऐसी है जो मल्टीनेशनल कंपनी है, मैं जैसे जिस कंपनी के साथ मैं एसोसिएटेड हूँ, राइट, जो मेरा एक पार्ट टाइम बिजनेस है, वहां पे वो 170 कंट्रीज में है, तो मैं अपने घर के कंफर्ट में बिना घर से बाहर निकले I can build my business, I can build my team, I can sell the products, right. तो उस तरीके से आपको ये देखना होगा कि Online में यहाँ पे ग्लोबल रीच है, इंडिया के अंदर भी आपका ऑपरेशन है, तो पूरे इंडिया के अंदर अपने घर के घर पे बैठे अपने फोन, अपने लैपटॉप, अपने Internet की हेल्प से आप वो चीज कर सकते हो। तो दो तीन रीजंस है जिसके वजह से मुझे बिलीव है, मुझे इस चीज पे, मतलब मेरा ओपिनियन है कि Online क्लोजिंग बेटर है in comparison to offline in today's time. Although offline better, offline भी अच्छा है जो कर रहे हैं, that is fine, but आपको ये देखना है कि आपके लिए क्या सूटेबल है, आप किस में ज्यादा कंफर्टेबल है। अगर आप मेरे एज के हैं, मेरी तरह माइंडसेट रखते हैं, तो I don't think आप ऑफलाइन किसी को भी जाके कन्विंस करने में कंफर्टेबल रहेंगे। और कहीं ना कहीं इसी रीजन की वजह से लोग इस इंडस्ट्री को थोड़ा सा नेगेटिव तरीके से भी देखते हैं, जो कि हमें चेंज करना है, क्योंकि अब चीजें चेंज हो रही हैं। आपको बिजनेस के फंडामेंटल समझना पड़ेगा। हर बिजनेस का फंडामेंटल सेम होता है, करने का तरीका अलग होता है, मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज अलग होते हैं, बट बिजनेस सेम है, वही प्रोडक्ट है, वही लोगों की प्रॉब्लम्स हैं, उनको सॉल्व करना है और अपनी सेल्स को इंप्रूव करना है, राइट, मार्केटिंग करनी है, राइट। तो I hope आपको क्लैरिटी मिला होगा कि सबसे पहला चीज Online जब आप काम करते हो कि ह्यूमन साइकोलॉजी को समझते हुए प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच आपको रखना है, इंपल्सिव और फोर्स डिसीजन लोगों पे नहीं डालना है। दूसरा ग्लोबल रीच, आपका मार्केट बड़ा होना चाहिए तभी जाके आपका सेल्स इंप्रूव होगा, आपका इनकम रेवेन्यू इंप्रूव होगा। एंड तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कॉस्ट इफेक्टिवनेस।
आप अगर एक प्रोडक्ट को सेल करने के लिए आपका कितना कॉस्ट लग रहा है, कॉस्ट ही लगभग उतना ही लग जा रहा है, आप नो प्रॉफिट नो लॉस पे हो या फिर मिनिमम प्रॉफिट पे हो, तो आप कभी स्केल नहीं कर पाओगे, राइट। तो these are the reasons. I hope आपको क्लैरिटी मिला होगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो कि बिजनेस को Online कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेक कर सकते हो। आप मेरे साथ वन टू वन मीटिंग भी बुक कर सकते हो। उसके साथ साथ अगर आप इंटरेस्टेड हो मेरे साथ काम करने के लिए, then you can apply to work with me. सारे डिस्क्रिप्शन, सारे डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है और सब वीडियो के फॉर्म में। आप मेरे से बात करने से पहले ही आपको सब कुछ पता होगा। अगर किसी भी चीज़ में आपको इंटरेस्ट आता है कि हाँ कुछ सीखना है या मेरे साथ काम करना है, आप मुझसे पर्सनली WhatsApp पे कनेक्ट कीजिए। We can together. So thank you for watching this video. Subscribe to my channel and I'll see you in the next video.